आरबीआई ने एक ऐतिहासिक फैसला लेते हुए बीते बुधवार यानी 31 जनवरी 2024 को पेटीएम पेमेंट बैंक की सर्विसेज पर रोक लगा दी है। भारतीय रिजर्व बैंक ने आदेश देते हुए कहा कि 29 फरवरी 2024 के बाद पेटीएम प्लेटफॉर्म अपने खाते या वॉलेट में नई राशि स्वीकार नहीं कर सकता। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ The Nagari News. आपको बता दें कि पेटीएम पेमेंट बैंक भारत की सबसे बड़ी भुगतान फर्म पेटीएम का हिस्सा है, जिसे लाखों लोगों से ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। आरबीआई द्वारा लगी रोक के बाद 29 फरवरी से प्लेटफॉर्म नई राशि डिपॉजिट करने या क्रेडिट ट्रांजैक्शन की सुविधा सहित सभी फंड ट्रांसफर की सुविधाएं भी बंद कर दी जाएंगी। केंद्र बैंक के मुख्य महाप्रबंधक योगेश दयाल ने प्रेस रिलीज में कहा था कि 29 फरवरी 2024 के बाद किसी भी customer account, prepaid tool, wallet, FASTag, NCMC card आदि में कैशबैक या रिफंड के अलावा किसी भी डिपॉजिट या क्रेडिट ट्रांजैक्शन या टॉपअप की अनुमति नहीं दी जाएगी। ये बात भी सामने आ रही है कि अगर ग्राहक द्वारा उपयोग किए जा रहे prepaid devices, FASTag, national common mobility card आदि कोई भी इसमें राशि बची है तो वो बिना किसी प्रतिबंध के इस राशि को खत्म होने तक इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट में कोई भी राशि बची है तो आरबीआई के एक्शन यूजेस से इन पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इसके साथ ही आपको बता दें, जिन्होंने अपने पेटीएम पेमेंट बैंक अकाउंट को यूपीआई से लिंक किया है, अगर आपका यूपीआई एड्रेस एसबीआई और आईसीआईसीआई बैंक से जुड़ा हुआ है तो इससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आरबीआई के एक्शन से आपको इससे प्रॉब्लम नहीं होगी। जो दुकानदार अपने पेटीएम बैंक में अकाउंट में पैसे रिसीव करते हैं वो पेमेंट रिसीव नहीं कर पाएंगे। इसके साथ ही पेटीएम पेमेंट बैंक की सर्विसेज पर भी ना ही पेटीएम ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही पेटीएम ऐप के यूजर्स पहले की तरह ऐप की सर्विसेज का इस्तेमाल कर सकेंगे। पेटीएम के मुताबिक कंपनी आरबीआई के निर्देशन का पालन करने के लिए तत्कालीन कदम उठा रही है। कंपनी ने बताया कि इसे यूजर्स के सेविंग अकाउंट, वॉलेट, फास्टैग और एनसीएमसी खातों में जमा राशि पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। वहीं कस्टमर्स या उपलब्ध अपने बैलेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। बताया कि पेटीएम पेमेंट कंपनी के रूप में कई बैंकों के साथ काम कर रही है। कंपनी के मुताबिक 29 फरवरी 2024 तक OCL and payment Paytm service limited के नोडल खातों को समाप्त करने के निर्देश में संबंध में, वहीं बीपीएससीएल के साथ इस अवधि के दौरान नोडल को अन्य बैंकों में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। इसके लिए अन्य बैंकों के साथ साझेदारी कर कर कंपनी के अनुसार आरबीआई से इस कदम से अनुमान हुआ है कि सालाना ईबीआईटीडीए में करीब 300 से 500 करोड़ रुपए की गिरावट देखने को मिल सकती है। हालांकि कंपनी को उम्मीद है कि वह सुधार के लिए अपने पथ पर आगे बढ़ते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल The Nagari News के साथ। धन्यवाद।